जंगल के सभी पक्षी खुशी खुशी अपना जीवन गुजार रहे थे। मौसम भी ठीक था, उस कारण किसी पक्षी को भी भोजन की कोई चिंता न थी। रानो चिड़िया भी उसी जंगल में अपने एक बेटे के साथ रहती थी, जिसका नाम कुक्कू था। वो चिड़िया बहुत मेहनती और ईमानदार थी। वो दूसरे पक्षियों के घर को रंग करने का काम करती थी। उसी कारण उसके पास पूरे जंगल में सबसे ज़्यादा चीज़ें थी। उसके पास हार था, उसके पास सोने के गहने थे और बहुत कुछ। और फिर एक दिन वो काम करते करते थक जाती है और फिर एक पेड़ के नीचे थोड़ा आराम करने के लिए बैठ जाती है। मम्मा, आप कितना ज़्यादा काम करती हैं। मम्मा, आप तो थक जाती होंगी। यही सवाल मैं अपनी माँ से किया करती थी कुक्कू। और पता है मेरी मम्मा क्या कहा करती थी? नहीं, मैं जरा भी नहीं थकी। मेरी मम्मा कहा करती थी कि जब मम्मा पापा अपने बच्चों को देख लेते हैं तो उनकी सारी की सारी थकान दूर हो जाती है। और अब ऐसे ही मेरी जान, मैं जब अपने बेटे को देखती हूँ तो मेरी फिर सारी की सारी थकान दूर हो जाती है। मम्मा मम्मा संडे वाले दिन हम नदी पर जाएंगे। मम्मा, मेरा मन करता है मैं नदी पर जाकर तितलियों से खेलूं। मैं अपने बेटे को ले जाऊंगी, परंतु आप अपनी पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान दिया करो। कालू, क्या कभी देखा है कैसे कैसे गहने हैं रानो चिड़िया के पास? उसका तो पति भी मरा हुआ है और मेरा पति अभी जिंदा है, फिर भी मेरे पास गहने नहीं हैं।
तो फिर मुझे भी मार दो, शायद ऐसे ही तुम्हें गहने मिल जाएं।
मेरे कालू जी, आप तो लड़ना ही स्टार्ट कर देते हो, कोई बात प्यार से भी कर लिया करो। कालू जी, रानो चिड़िया कौन सा मोती सीती है, दूसरों के घरों को रंग ही तो करती है, हम भी तो ये काम कर सकते हैं।
ये काम इतना भी आसान नहीं जितना तुम समझ रही हो।
अगर मेरा कालू मेरे साथ होगा तो मुझे कैसी मुश्किल। कालू जी चलो मेरे साथ, मेरी माँ के पास घरों को रंग करने वाले ब्रश भी हैं और रंग की बाल्टियाँ भी।
लेकिन हम मिलकर करेंगे काम, मुझसे अकेले नहीं होगा।
मैं साथ हूँ अपने पति के, हम सब काम मिलकर कर लेंगे। रास्ते में गोरी और कालू कौवे को रानो चिड़िया एक घर को रंग करते हुए दिख जाती है और वो सीधे उसके पास जाते हैं। रानो चिड़िया, कैसी हो? गोरी बहन, मैं तो ठीक हूँ, आप कहाँ जा रही हैं? रानो, मैंने और तुम्हारे भाई कालू ने एक योजना बनाई है। गोरी, क्या क्या योजना बनाई है आपने? रानो, हम भी अब तुम्हारी तरह पक्षियों के घरों को रंग करने का काम करेंगे।
रानो बहन, तुम्हें कोई अतराज तो नहीं है अगर हम ये काम स्टार्ट कर लें?
नहीं नहीं कौवे भैया, भला मुझे क्या ऐतराज है, बल्कि मैं आपको काम भी दे दिया करूँगी। मुझसे पहुँच ही नहीं होता, काम ज़्यादा होता है। चिड़िया बहन, मेरी भी इच्छा है कि मेरे पास भी तुम्हारी तरह का हार और गहने हों, बस इसलिए हम ये काम करना चाहते हैं। गोरी बहन, ये अच्छा काम है, मैंने ये सब इसी काम से बनाया है। और फिर कालू और गोरी दूसरे जंगल में रंग की बाल्टी और ब्रश लेने चले जाते हैं। और फिर शाम हो जाती है। चिड़िया और उसका बेटा कुकू भी अपने घर चले जाते हैं। मम्मा, आज पहली बार मैंने कालू अंकल और गोरी आंटी को काम करने की बात करते सुना है। मम्मा, क्या वो सच में काम करेंगे? बेटा, मुझे तो विश्वास नहीं है, अगर किया भी तो दो चार दिन बाद छोड़ देंगे। और फिर वहाँ कबूतर आ जाता है।
चिड़िया बहन, कल मेरी बहन आ रही है दूसरे जंगल से और मेरे घर का रंग भी फीका पड़ चुका है। आप कल मेरे घर को नया रंग कर दें।
कबूतर भैया, मैं कर दूंगी, लेकिन कौन सा रंग करना है?
मेरी दीदी को लाल और पीला रंग बहुत पसंद है, इसलिए मैं अपने घर को भी लाल और पीला रंग ही करवाऊंगा। मेरी दीदी खुश हो जाएगी मेरा घर देखकर।
कबूतर भैया, आप सीढ़ी का बंदोबस्त करके रखना, मैं कल जल्दी ही आ जाऊंगी। कुकू भी मेरे साथ ही होगा, इसे भी स्कूल से छुट्टियां हैं। कबूतर अंकल, अब मैं भी अपनी मम्मा के साथ रंग करवाता हूँ और मैंने अपनी मम्मा से ये भी सीख लिया है कि किस जगह कौन सा रंग ज़्यादा सुंदर लगता है।
मैं भी कल देखूंगा कुकू कैसा रंग करता है।
और फिर कबूतर वहाँ से चला जाता है। और फिर रात हो जाती है और वो दोनों माँ बेटा सो जाते हैं। गोरी और कालू भी दूसरे जंगल से वापस आ जाते हैं। वो अपने घर में बैठे हुए थे। गोरी अपने पति से कहती है,
अब देखना कालू जी, चंद दिनों में ही हम कितने अमीर हो जाते हैं। अब तो वो समय ज्यादा दूर नहीं जब मेरे पास भी सोने के गहने होंगे।
दूसरे रोज रानो चिड़िया सुबह सुबह ही अपना सामान लेकर कबूतर के घर पहुंच जाती है। कबूतर भैया, इस सामने वाले हिस्से पर हम लाल रंग करते हैं और इस तरफ पीला, फिर देखना आप कितना सुंदर लगेगा आपका घर।
चिड़िया बहन, मजदूरी थोड़ी ज्यादा ले लेना, परंतु रंग अच्छे से करना।
और फिर चिड़िया अपना काम शुरू करती है। गोरी और कालू भी अपना रंग करने वाला सामान लेकर एक पेड़ पर बैठ जाते हैं और फिर वहाँ तोता आ जाता है।
कौवे और कौवी, ये क्या, क्या आप भी घरों को रंग करने का काम करते हो? जी जी तोते भैया, हमारे तो पूर्वज भी यही काम करते थे, बस हमने ही थोड़ा लेट स्टार्ट किया है। गौरी, मैंने भी अपने घर को रंग करवाना था, लेकिन रानो तो कबूतर का घर रंग कर रही है। तो फिर क्या हुआ, हम कर देते हैं आपके घर को रंग, हम भी फारग ही बैठे हैं।
और मजदूरी भी रानो चिड़िया से थोड़ा कम दे देना।
और फिर गोरी और कालू तोते के साथ चले जाते हैं। वो इस काम में माहिर तो ना थे, लेकिन फिर भी वो कोशिश करते हैं और तोते के घर को रंग करना शुरू करते हैं। और फिर गोरी और कालू तो पूरे जंगल में मशहूर हो जाते हैं। सब पक्षी उनके पास अपना घर रंगवाने के लिए आने लगे, क्योंकि वो तो चिड़िया से भी थोड़े पैसों में सारा घर रंग कर देते। गोरी बहन, अभी दो दिन ही हुए हैं मेरे घर को रंग किए हुए, लेकिन मेरे घर का रंग फीका पड़ गया है। तो फिर से करा लो, कौन सा तुम्हारे पास पैसे नहीं है? एक एक फूल का रस हजारों में बेचती हो। परंतु ये काम आपका ठीक नहीं है। रानो चिड़िया से मैंने घर रंग करवाया था तो कई साल तक रंग फीका नहीं पड़ा था। जाओ और भाग जाओ यहाँ से, फिर अगर रानो चिड़िया का नाम लिया तो एक लगाऊंगी। और फिर बुलबुल वहाँ से भाग जाती है।
गोरी, मैंने तुमसे पहले ही कहा था रंग में मिलावट जरा थोड़ी करो, और तुम हो कि रंग थोड़ा और पानी ज्यादा मिला देती हो।
बुद्धू हैं ये सब पक्षी तो। तुम मुझे चार दिन पैसे इकट्ठे करने दो, और फिर क्या है, अगर कोई आया भी तो जो बुलबुल के साथ किया है वो मैं उनके साथ करूंगी, जो मेरे काम को बुरा कहेगा।
चिड़िया बहन, ये गोरी और कालू ने तो बहुत गलत किया है मेरे साथ। जब आप कबूतर का घर रंग कर रही थी उसी दिन मैंने अपना घर रंग करवाया उनसे। अभी चार दिन नहीं हुए और सारा रंग उतर गया है।
तोते भैया, आप छोड़े उन्हें, मैं आपका घर दोबारा रंग कर दूंगी। गोरी और कालू बहुत लालची हैं, वो रंग में पानी बहुत ज़्यादा मिला देते हैं, इसी कारण उनका रंग दो दिन में ही फीका पड़ जाता है।
और फिर वहाँ चील दीदी आ जाती है। चिड़िया बहन, मेरे बेटे की शादी है कुछ दिनों तक, मैंने अपना घर रंग करवाना था, क्या समय है आपके पास?
चील दी, मेरे तो पंख में बहुत दर्द है, आप ऐसा करें कौवे से करवा लें, वो भी रंग का काम करता है।
और फिर चील वहाँ से चली जाती है।
अब देखना तोते, चील सबक सिखाएगी उस गोरी और कालू को।
और, फिर गोरी और कालू चील के घर का रंग कर देते हैं और अपनी मजदूरी लेकर वहाँ से चले जाते हैं।
और फिर दो दिन गुजर जाते हैं। जिस दिन चील के बेटे की शादी थी तो चील का ध्यान अपने घर के रंग पर जाता है। वो तो ऐसे फीका पड़ चुका था जैसे कई साल हो गए हों रंग किए हुए। चील तो बहुत गुस्से में आ जाती है और वो गुस्से में कालू और गोरी की तरफ जाती है
और मार मार कर उनकी हड्डियां तोड़ देती है। हाय मर गई कालू, अगर पता होता तो चील के रंग में थोड़ा कम पानी मिला लेते।
और फिर ऐसे उन्हें रंग में मिलावट करने की सज़ा मिलती है।
चिड़िया बहन, वो फिर से नाराज होकर अपने मैके चली गई है। आप प्लीज बस आखिरी दफा मेरे साथ चलें।
कौवे भैया, तुम्हारा तो काम ही यही है, आखिर कितना बर्दाश्त कर सकता है कोई? आए दिन तो तुम कोई ना कोई फसाद बना लेते हो। तुम्हें अपने अलावा अपने बच्चे की फिक्र करनी चाहिए जो अभी छोटा है। रोज रोज लड़ाई करके आखिर क्या सिखा रहे हो तुम अपने बच्चे को?
बस मुझे गुस्सा आ गया था बातों बातों में, मुझसे रहा नहीं गया और मैंने दो चोंचे लगा दी उसे। बस इसी बात पर वो गुस्से होकर चली गई है।
बच्चा कहाँ है तुम्हारा?
वो तो मेरे पास ही है, अभी छोटा है, बस इसकी वजह से तो ज़्यादा टेंशन है। आप प्लीज़ मेरे साथ चलें।
मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ, लेकिन याद रखना ये आखिरी बार ही है। फिर अगर आइंदा ऐसा किया तो मैं क्या, कोई भी पक्षी तुम्हारे साथ नहीं जाएगा। और चिड़िया कौवे के साथ चली जाती है। तुम इधर ही रुको, मैं बात करती हूँ। लाली, फिर से क्या हो गया था जो तुम अपने बच्चे को भी ऐसे ही छोड़कर आ गई? रानो चिड़िया, तुम्हें तो पता है सारा दिन मैं काम करती हूँ और ये कालू ज़रा भी काम नहीं करता। जब भी शाम को दाना खाने का समय आता है ये लड़ाई शुरू कर लेता है और मैं तो बच्चे को साथ ही ला रही थी, इस कालू ने छीन लिया मुझसे मेरा बच्चा। देखो लाली, तुम्हें बर्दाश्त से काम लेना होगा, अपने लिए नहीं अपने बच्चे के लिए ही सही। एक ना एक दिन ये सुधर जाएगा। बेटा पहले भी तो आ चुकी हो, कौन सा ये सुधरा है जो अब सुधरेगा? बस माँ जी, मुझे तो उस छोटे से मासूम बच्चे की बहुत फिक्र हो रही थी, इसीलिए आई इसके साथ, वरना मैं तो कभी भी ना आती।
माँ मैं जाती हूँ, मुझे भी काकू बहुत याद आ रहा है।
और ऐसे लाली कौवी रानो चिड़िया की बात मान लेती है और कालू के साथ वापस आ जाती है। मम्मा, तुम कहाँ चली गई थी? मैं बहुत रोया तुम्हारे बगैर, लेकिन पापा मुझे डांट रहा था तुम्हारा नाम लेने पर।
मैं आ गई हूँ अपने बच्चे के पास।
और फिर ऐसे लाली कौवी अपने बच्चे काकू से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। अपने इस बच्चे की खातिर ही ऐसे ना किया करो।
बात को तुम बढ़ाती हो,
लेकिन मारने तक तो तुम ही जाते हो। मैं ही हूँ जो तुम्हारी इतनी चोंचे खाकर भी वापस आ गई हूँ। अगर कोई और होती तो कभी ना आती। और कौवा वहाँ से चला जाता है। और फिर ऐसे ही दिन और रात गुजरते गए। फिर एक शाम कौवी अपने बच्चे को लिए बैठी थी कि कालू सारा दिन घूमता फिरता सैर सपाटे करता शाम को घर वापस आया।
बैठी हुई हो, अपना पेट तो भर लिया होगा, मेरे लिए भी कुछ बचा के रखा है या नहीं?
तुम सुबह से गए हुए थे फिरने, हमारे लिए खाना क्या लाना, अपना पेट भी नहीं भर सकते। मेरे पास तो सिर्फ दो दाने थे गंदम के, जो एक मैंने भिगोकर काकू को खिला दिया और एक खुद खा लिया है। इसी बात पर कालू को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वह फिर से लाली को अपनी चोंच से मारने लगता है। लाली रोती हुई रानो चिड़िया की तरफ चली जाती है। क्या हुआ लाली, तुम क्यों रो रही हो?
रानो चिड़िया, कालू ने आज फिर मुझे मारा है और मैं जल्दी से भागकर तुम्हारे पास आ गई हूँ। अब मैं वहाँ अकेली नहीं जा सकती। तुम बाकी पक्षियों को भी साथ लो और मेरा बच्चा मुझे ले दो। मैं अब इसके साथ नहीं रह सकती।
देख लो लाली, क्या तन्हा अपने बच्चे को पाल सकोगी?
पहले भी तो तन्हा ही पाल रही हूँ और मार भी खाती हूँ। मैं कर लूँगी, मैं अपने बच्चे की खातिर हर दुख सह लूँगी, लेकिन अब मैं यहाँ उस कालू के साथ नहीं रहूँगी।
तुम चलो, मैं तोते को और साथ किसी और पक्षी को लेकर आती हूँ। कालू, कोई गैरत है तुम में? एक तो अपने परिवार के लिए कुछ करते नहीं हो और उल्टा हर समय तुम्हारा ध्यान लड़ाई में रहता है।
मैं जवान हूँ, अपने लिए सब कुछ कर सकता हूँ, बस इस मनहूस को देखकर मुझे गुस्सा आ जाता है। मैं इसकी वजह से कुछ घर नहीं लाता।
लेकिन हमने भी अब फैसला कर लिया है, तुम ये बच्चा लाली को दे दो और वो अब तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती।
मैं भी नहीं रखना चाहता ये बच्चा, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है परिवार की। ये ले अपना परिवार और दफा हो जाए यहाँ से। अब मैं इसको मनाने के लिए कभी नहीं जाऊंगा।
मैं जा रही हूँ, लेकिन तुम मेरी बात याद रखना। तुम्हें अभी ज़रूरत नहीं है ना इस परिवार की। देख लेना, एक दिन तुम पछताओगे जब तुम्हारे पंखों में ताकत नहीं होगी, फिर तुम्हें अपनी औलाद की याद आएगी। अगर मुझसे कोई गलती हो तो माफ़ करना। मैं अब कभी दोबारा इस जंगल में लौट कर नहीं आऊँगी। और रानो चिड़िया, तुम्हारा धन्यवाद जो तुमने हर मुश्किल समय मेरा साथ दिया।
और फिर ऐसे लाली कौवी अपने बच्चे को लेकर अपने मैके की तरफ चली जाती है।
क्या हुआ है? आप सब यहाँ क्यों जमा हो?
लाली, तुम्हारी माँ मर गई है।
नहीं माँ, तुम भी मुझे छोड़कर चली गई। अब मैं किसके सहारे अपनी ज़िंदगी गुजारूंगी?
माँ, मैं जल्दी से बड़ा होकर तुम्हारे सारे दुख मिटा दूंगा।
जीते रहो मेरे बच्चे, बस अब तुम ही तो मेरा सहारा हो।
और मेरा सहारा मेरी माँ है।
फिर लाली कौवी अपनी माँ के घर में ही अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करती है। काकू को अभी अच्छे से उड़ना भी नहीं आता था। वो अगर बाहर दाने के लिए जाती तो काकू की फ़िक्र हमेशा इसके दिल में रहती। और फिर ऐसे ही दिन और रात गुजरते गए और काकू अच्छे से उड़ना सीख लेता है। वो अपनी माँ से भी ज़्यादा तेज़ और ऊंची उड़ान लेने लगा और वो जवान हो गया।
माँ, अब तुम ना रोया करो, तुम्हारा बेटा अब जवान हो गया है।
हाँ मेरे बच्चे, अब मेरे सारे दुख मिट गए और मेरा गुजरा हुआ समय मुझे भूल गया है। अब मेरे सामने तुम हो, तुम्हारी खुशियाँ हैं, घर है, सब कुछ है मेरे पास। काकू हर रोज़ अपनी माँ के लिए तरह तरह की चीज़ें खाने को लाता और हर समय अपनी माँ का ख्याल रखता, अपनी माँ से बातें करता और इससे खेलता। उधर कालू भी अब बूढ़ा हो चुका था और फिर एक रात जब वो सोकर उठा तो उसका एक पंख हरकत नहीं कर रहा था।
ये क्या हो गया? मेरा ये पंख मेरा साथ क्यों नहीं दे रहा?
वो बहुत कोशिश करता है उड़ने की, लेकिन वो उड़ नहीं पाता और वो बेबस होकर घोंसले में बैठ जाता है और आने जाने वाले पक्षियों को देखने लगता है।
सुनो तोते, रानो चिड़िया को मेरा पैगाम देना, उसे कहना कि कालू कह रहा था प्लीज एक बार मेरी बात सुन जाए, मुझसे उड़ा नहीं जाता, नहीं तो मैं खुद आ जाता।
हाँ कालू, मैं उधर जा रहा हूँ, मैं बता दूंगा रानो चिड़िया को। अब अकेले सड़ते रहो इस घोंसले में। अगर जवानी में अपने परिवार की रक्षा की होती तो आज तुम्हारे पास रौनकें होती। मैं अपने घर जाऊंगा तो मेरे बच्चे मेरे लिए तरह तरह के फल लेकर आए हुए होंगे। सब पक्षी अपने घरों में मजे की जिंदगी गुजार रहे हैं, बस एक तुम ही हो कालू जो अपने किए की सजा भुगत रहे हो।
और ऐसे तोता कालू को एक मिनट में इसकी सारी जिंदगी का आईना दिखाकर चला जाता है।
तुम सच्चे हो तोते, कुछ गलतियां ऐसी हो जाती हैं जिनकी सजा सारी जिंदगी भुगतनी पड़ती है।
रानो चिड़िया, मैं नदी से पानी पीकर आ रहा था, रास्ते में कालू ने आवाज दी और मैं रुक गया। वो बहुत बीमार है, कह रहा था कि रानो चिड़िया से कहना मेरी बात सुन जाए। मैं जाती हूँ तोते भैया। जी कालू, आज कैसे ख्याल आया मेरा?
मेरी हालत पर दया करो, मेरा पंख काम छोड़ गया है। तुम मेरी पत्नी और बेटे को संदेश भेजो, शायद वो मुझे माफ कर दें।
मैं संदेश तो जरूर दे दूंगी, लेकिन वो समय याद है तुम्हें जब तुम कहते थे मुझे इस परिवार की कोई ज़रूरत नहीं, मैं जवान हूँ। कहाँ गई तुम्हारी जवानी? ये मेरा बच्चा है, मेरी जान है इसमें, मेरा परिवार है। दुख सुख में हम एक दूसरे का सहारा बनते हैं। तुम्हारी सज़ा तो यही है जो तुम भुगत रहे हो, लेकिन फिर भी मैं तुम्हारा संदेश दे आती हूँ। लाली कैसी हो?
आओ आओ रानो चिड़िया,
ये कौन है तुम्हारे साथ? ये मेरी बेटी है और तुम्हारा बेटा काकू नजर नहीं आ रहा है। वो मेरे लिए दाना लेने गया हुआ है, बस आने ही वाला होगा। मेरा काकू अब जवान हो गया है, मेरा बहुत ख्याल रखता है। जिंदगी के सारे दुख भूल गई हूँ। रानो चिड़िया, तुम्हें तो सब पता है कितना मुश्किल समय गुजारा है मैंने जब काकू छोटा था।
हाँ लाली, समय कितनी जल्दी से गुजर गया, हम बूढ़े हो गए और हमारी औलाद जवान। आंटी कैसी हो? आप रानो आंटी हो ना? हाँ बेटा, मैं तुम्हारी रानो आंटी ही हूँ। लाली, मैं तुम्हें कालू का संदेश देने आई थी। आज उसने मुझे बुलाया था, उसका पंख काम नहीं कर रहा, वो अपने उजड़े घर में बैठा था, कह रहा था मेरी पत्नी और बेटे को बता आना।
रानो चिड़िया, मेरे लिए वो उसी दिन मर गया था जब मैं अपने छोटे से बच्चे को लेकर आई थी वहां से। वो अगर अब परिवार ढूंढ रहा है तो ये अब नहीं हो सकता, जो उसने बोया वो काटे। और फिर ऐसे कालू कौवा ये अच्छे से जान लेता है कि परिवार के बगैर हम कितने बेबस हो जाते हैं। वो ऐसे ही कुछ दिन उजड़े हुए घोंसले में गुजारने के बाद मर जाता है। इस कहानी से हमें सीख मिलती है, हम अपनी जवानी जैसी गुजारते हैं, जो अपने बच्चों के साथ करते हैं, बुढ़ापे में हमारे साथ भी वैसा ही होता है।